नमस्ते नमस्ते। पार्ट 2 में bigg boss live podcast के day 4 5th october 17 में आपका स्वागत है। आज का दिन बहुत नाटकीय रहा अंदर। और देखिए, कल जो लाइव पॉडकास्ट कर रहे थे, जो बिल्कुल ठीक बाद में जब Bigg Boss show on air होता है, जब Bigg Boss show Colors TV channel पे आता है और ख़त्म होता है, वैसे ही उसके ठीक आधे घंटे बाद हम इस चैनल पे PeepOye fame पे लाइव पॉडकास्ट करते हैं और रिव्यू करते हैं पूरा दिन। तो कल कुछ तकनीकी डिफिकल्टी की वजह से नहीं कर पाए थे पॉडकास्ट पूरा, तो बस 5 मिनट के बाद स्टॉप करना पड़ गया था। तो कर रहे हैं पार्ट 2। तो अगर पार्ट 1 देखना है तो आप देखेंगे टॉप राइट कॉर्नर पे एक कार्ड है, अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो पार्ट 1 देख पाएंगे और फिर आप पार्ट 2 पे वापस आ सकते हैं। तो आगे चलते हैं, बात करते हैं कि क्या हुआ कल, क्या धमाके हुए, क्या बहुत इंटरेस्टिंग हुआ और कुछ और चीज़ें, कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आपसे करेंगे एंड में इस रिव्यू के, इस पॉडकास्ट के। तो देखिए, पहले तो स्टार्ट करते हैं उस चीज़ से जो पार्ट 1 में भी बताया था। देखिए, घर हो गया डिवाइड। हमेशा होता प्रथा है bigg boss के घर की, ये सीज़न 11 में भी होना था और हो गया, तो डिवाइड हो गया है घर बिल्कुल। और इस बार एक सदस्य को नहीं लग रहा था, देखिए पहले 3 दिन में लग रहा था कि ज्योति कुमारी के अगेंस्ट हो जाएंगे सब, पर अब तो कहानी बिल्कुल ट्विस्ट हो गई है, चेंज हो गई है। तो अब जो है इस तरफ वो हैं शिल्पा शिंदे और अर्शी खान, और दूसरी तरफ है पूरा घर। I think ज्योति भी अगर देखिए, अगर चाहती तो ज्योति में अगर दिमाग होता तो वो भी शिल्पा शिंदे और अर्शी खान की टीम में आ जाती, पर I think उनको समझ नहीं आई कि कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है एक पॉलिटिकली गेम को खेलना और दिमाग से काम लेना। पर जो भी है, देखिए हाउस डिवाइड हो गया है। चौथे दिन it was very very clear कि 3 गुट बन गए हैं। तीसरा गुट कौन सा है? देखिए, पहले तो अर्शी खान और शिल्पा शिंदे का पहला गुट जिसमें लीडर है शिल्पा। दूसरा गुट कौन सा है? सारा पूरा मुख्य घर के सारे और सदस्य शिल्पा और अर्शी को छोड़कर। तीसरा ऑफ कोर्स पड़ोसी घर, और पड़ोसी घर में सबसे अच्छा कर रहे हैं लव, पर साथ साथ पर और भी उनका साथ दे रहे हैं। तो आ जाते हैं। देखिए, हम कल बात कर रहे थे 4 कैटेगरीज की, तो हम 4 कैटेगरीज नॉर्मली रखते हैं और डिस्कस करते हैं कि कौन से depending upon every day, depending upon every week, कौन से लोग किस कैटेगरी में फिट होते हैं, कौन सी है वो 4 कैटेगरी। तो पहली कैटेगरी है जो मन को भाए, और दूसरी कैटेगरी है जो फकरे या फुकरे, और तीसरी कैटेगरी जो न्यूट्रल रहते हैं, और चौथी कैटेगरी फनी बोन। तो मन को भाए कौन है? जो अपने एट्रीब्यूट से, अपनी पर्सनैलिटी से, अपने दिमाग से, अपने खेलने के तरीके से सबका मन जीत लेते हैं, सारे दर्शकों का मन जीत लेते हैं, सारे लोगों का, सलमान भाई का भी मन जीत लेते हैं। और दूसरे कौन है? फुकरे। फुकरे कौन होते हैं? फुकरे वो होते हैं जो कभी यहाँ तो कभी वहाँ, जो थोड़े नेगेटिव हो जाते हैं, जिनकी बात समझ नहीं आती, कंफ्यूज रहते हैं, मुखौटा पहन के घूमते हैं और लोगों को अपनी तरफ नहीं कर पाते, लोगों का दिल नहीं जीत पाते। तो वो कौन से हैं? देखिए, हिना अभी तक मन को भाई कैटेगरी में थी और भी कई लोग मन को भाई कैटेगरी में थे, पर अब आज के बाद I think Hina को हमने शिफ्ट कर दिया फुकरे। देखो, बहुत अच्छी लगती हैं हमें, बट आज उनके जो बिहेवियर था, उनकी जो एक तरह से उनका जो एटीट्यूड था वो बहुत लाउड था। देखिए, जब जुबैर ने पहले दिन अब्यूजेस हर्ल किए तो सबने उनको कंडेम किया था, पर इस बार सबने उनका साथ दिया क्योंकि सब अगेंस्ट है शिल्पा के, सब अगेंस्ट है अर्शी के। पर हिना ने भी कोई बात नहीं करी, हिना ने भी जुबैर का साथ दिया। और साथ में देखिए प्रियंक तो बिल्कुल चमचे पाए गए। प्रियंक तो देखिए जैसे हमने पार्ट 1 में बोला था, बस पैर छूने की देर है, विकास के पैर भी छू सकते हैं, उनको सर्व भी कर सकते हैं, उनके पर्सनल असिस्टेंट बन के रह गए हैं। और जो प्रिंस नरूला ने किया था पहले, वो भी स्प्लिट्स वाला से आए थे, जीत किया, और प्रियंक भी आए हैं, पर प्रियंक बहुत हल्के लग रहे हैं। प्रियंक I think छत्र छाया में खेलना चाहते हैं विकास की, और I think बाद में bigg boss के बाद में उनको लग रहा है कि विकास उनको बहुत बड़े बड़े शोज दे सकते हैं, तो प्रियंक बहुत सेफ खेल रहे हैं और I think उनकी पर्सनैलिटी बहुत डाउन हो रही है इससे। तो we are not happy. तो फुकरे कैटेगरी में कौन आ जाते हैं? तो फुकरे कैटेगरी में आ जाती है हिना। हिना तो हमने बात करी, बट सपना भी, because सपना भी बहुत ज़्यादा उकसा रही हैं। देखिए जो उकसाता है वो रिएक्शन तो खाता ही है, तो इतना उकसाने का कोई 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 इंसान नहीं बर्दाश्त कर सकता। और साथ में फिर शिल्पा के साथ साथ सपना जैसे हमने बताया था कल ज्योति पे बहुत चिल्लाई थी और हमें नहीं लगा अच्छा, और I think थोड़ा नेगेटिव गई हैं, तो वो भी फकरे कैटेगरी में है। और अर्शी जिस तरह के हाव भाव और जिस तरह की बातें हैं, I think she looks almost half psycho to me, और मुझे बिल्कुल नहीं भाती हैं, और फुकरे कैटेगरी में रखेंगे उनको भी। विकास जिस तरह बात कर रहे थे, देखिए चाहे शिल्पा उकसा रही हैं, पर जिस तरह वो बात कर रहे हैं, जिस तरह बिहेव कर रहे हैं, I think उनका भी बिहेव बहुत बहुत पॉजिटिव नहीं जा रहा है। तो जो मन को बाएं हैं वो तो बस लव है, because पड़ोसी घर में बहुत अच्छी कॉल्स ले रहे हैं, बहुत दिमाग से खेल रहे हैं। पर फुकरे सारे लोग I think लग रहे हैं फुकरे कैटेगरी में सारे मुख्य घर के, पर एक इंसान को छोड़ के I think उनको हम तब भी फनी बोन कहेंगे। तो आकाश डडलानी कुछ ज़्यादा नहीं बोलते, पर जब भी बोलते हैं बहुत एक छाप छोड़ देते हैं, एक हंसा देते हैं लोगों को, तो जो देख रहे हैं उनके लिए बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो आकाश डडलानी अभी भी फनी बोन है। और साथ में न्यूट्रल लोग, कुछ जो फुकरे नहीं है, जो कुछ भी नहीं है, जो मन को भी नहीं भा रहे हैं, जो फनी भी नहीं है, I think time pass कर रहे हैं घर में, तो I think Hiten उनमें से सबसे पहले उनका नाम लिया जाएगा कि जो बिल्कुल भी कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, वो न्यूट्रल कैटेगरी में रखेंगे उनको। सब्यसाची पड़ोसी घर से I think neutral category में जाएंगी। महजबीन, लुसिंडा न्यूट्रल कैटेगरी में जाएंगी, कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, I think love से ओवर शेडो हो गए हैं सारे पड़ोसी घर में। और यहाँ I think Hina से और शिल्पा से और ये विकास से I think और अर्शी से I think लोग ओवर शेडो हो रहे हैं मुख्य घर में। तो बिनाफ्शा, हितैन, बंदगी, शिवानी दुर्गा जी, ज्योति, सब्यसाची, महजबीन, लोजिंदा एंड ये सारे I think neutral हैं और I think कुछ करना पड़ेगा इनको। शिवानी ने I think एक बहुत बहुत इंटरेस्टिंग किस्सा हुआ, जैसे आपने देखा होगा और जैसे आप तस्वीरों में भी देख रहे होंगे। I think जो रात का समय था तो शिवानी जी ने एक नया चेहरा दिखाया जो नहीं दिखा था, जो उससे एक्सपेक्ट कर रहे थे। I think जिस जगह से आती हैं, अघोरी हैं या तांत्रिक हैं वो तो नहीं पता, और कितनी सच्ची हैं कितनी झूठी वो भी नहीं पता, पर जो हुआ वो I think बहुत बहुत ज़्यादा डरावना था। I think सबके लिए, I think हमें ही देख के लग रहा था। तो I think जो घर में होंगे उस वक्त, जो सो रहे होंगे आसपास, I think वो बिल्कुल सारे उठ के चले गए। क्यों? Because वो था डरावना। और जिस तरह स्टेयर कर रही थी शिल्पा से, और जो पुनीश बता रहे थे जब फूक मारी और तभी शिल्पा उठ गई। I think I think उन्होंने, शिवानी ने अगले दिन ज़रूर उसको ब्रेन वॉश किया सबका और बताया कि ऐसा कुछ नहीं है। बिनाफ्शा ने उनको कहा कि मैं सबसे बात करूँगी, ऐसा नहीं होना चाहिए, पर I think brain wash किया है, पर I think कुछ तो था और आगे आगे पता चलेगा कि शिवानी जी क्या कर सकती हैं और कहाँ तक जा सकती हैं। थोड़ा सा उनसे डर के रहेंगे। I think Shivani से तू तू तड़ाक नहीं करेंगे, हमें लग रहा है ये। अब आ जाते हैं, देखिए तो ये तो हो गया कि कैटेगरीज़ की कौन से कंटेस्टेंट इस वक्त डे 4 में कौन सी कैटेगरीज़ में है। और शिवानी का हमने डिस्कस किया कि शिवानी जी का एक अलग रूप हमने देखने को मिला, पर साथ साथ हाउस डिवाइड हो गया तो बहुत सारी हरकतें हुई और जो शिल्पा और विकास का मेजर झगड़ा है वो I think पूरे घर को उसने लपेट लिया है। और सलमान भाई क्या करते हैं, I think बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। और सलमान भाई इस बार weekend ka vaar में कई लोगों को आड़े हाथ लेंगे जिन्होंने की बदतमीज़ी ज्योति से, जिन्होंने की शिल्पा से बदतमीज़ी। I think Shilpa को भी लेंगे, पर जिन लोगों ने बदतमीज़ी करी है I think उनको भी आड़ो हाथ लेंगे। और I think Hina को भी समझाएंगे कि I think she needs to be positive, she needs to be with the right people and she needs to continue giving the right messaging जो शुरू से करती आ रही हैं। एक तरह से एक बाइस ना हो जाए, आप जुबैर के साथ ना हो जाएं या विकास के साथ कंप्लीटली ना हो जाए। पर जैसा आपने देखिए akash bhai ने कहा था शुरू में ही, एक कंटेस्टेंट्स की जो लिस्ट दी थी हमने bigg boss शो शुरू होने से पहले, उसमें भी बताया था I think 3 लोगों की तिकड़ी बनेगी, वो होंगे हिना, वो होंगे विकास और वो होंगे प्रियंक। देखिए टीवी इंडस्ट्री में अगर एक परमानेंटली एक लॉन्ग टर्म की बात की जाए तो ये 3 लोग अच्छे दोस्त बन सकते हैं और इस घर में वो शुरुआत ज़रूर होगी। देखिए प्रियंक और विकास तो बहुत अच्छे दोस्त हैं पहले से, पर I think Hina join करेंगे हमारा अंदेशा था और ऐसा ही हुआ। जिस तरह साथ दे रही थी विकास का, I think clear हो गया कि इन तीनों की तिकड़ी बहुत रंग लाएगी आगे आगे। और अगर तीनों मिल गए तो I think it will be only love and love's crew, जो भी लव क्रू बनाएंगे अंदर आने के बाद I think उन दोनों ग्रुप्स में होगी मेन लड़ाई। और देखेंगे आगे क्या क्या होता है। जब कैप्टन बनने की बारी आएगी तो हिना सबसे आगे होंगी और देखेंगे कि कौन उनको कंपटीशन देता है इस बार। I think विकास के अलावा और कोई इतना स्ट्रॉन्ग दिख नहीं रहा है मुख्य घर में। लव आ जाते हैं अगर जल्दी से अंदर तो अलग बात होगी। पर बाकी आगे चलते हैं। देखिए अब बात करते हैं टास्क की, तो बहुत सारे टास्क हुए, अबाउट 3 टास्क हुए कल। तो जो चुनौती चल रही थी पड़ोसी घर और मुख्य घर के बीच में, वो कल कंक्लूड हो गई, कल्मिनेट हो गई और कौन जीता वो बताते हैं। पर बात करते हैं टास्क की, जो डिफरेंट टास्क हुए। देखिए जो ये टास्क थे ये लग्जरी बजट के लिए चल रहे थे, तो कल हुए कुछ टास्क, उसमें से एक बहुत इंटरेस्टिंग टास्क था जिसमें शिल्पा जी थी, जिसमें हितेन थे और विकास थे, और उनको आंखों पे पट्टी बंधी हुई थी, उनको पता करना था कि कौन सा जानवर आगे बॉक्स में रखा हुआ है। तो विकास और हितेन ने तो बड़ी जल्दी बता दिया। विकास ने बताया कि डॉग है और हितेन ने बता दिया कि बकरी है। पर शिल्पा है उन्होंने तो कदम ही नहीं बढ़ाया, हाथ भी नहीं रखा, उसमें चूहे थे, पर I think अगर वो हाथ लगाती तो डर जाती और I think वो थोड़ा सा फियरफुल थी, थोड़ी सी साइको लगती है, थोड़ा सा मतलब समझ नहीं आ रही उनकी पर्सनैलिटी थोड़ी लाउड है। और I think ज़रूर एक साइकोलॉजिस्ट के साथ कंसल्ट करके आई होंगी। देखिए हम बिल्कुल यहाँ ब्लंटली बोल देते हैं क्योंकि देखिए हमारी ये जो पॉडकास्ट है उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि मुखौटा पहन के कुछ बोलना, जो लगता है, जो देखते हैं एज अ ऑडियंस वो बोलते हैं यहाँ। और अभी अभी लाइव चैट नहीं कर रहे आपसे, पर लाइव पॉडकास्ट में इस चीज़ को ज़रूर डिस्कस करेंगे किन के एटीट्यूड्स आपको क्या दिखाते हैं कि नॉर्मल है एबनॉर्मल है। I think abnormal normal की कैटेगरी भी डिस्कस करेंगे आगे लाइव पॉडकास्ट में। और एक और कैटेगरी है कि जो चमक रहे हैं और जो छुपे हुए हैं, तो I think वो कैटेगरी भी डिस्कस करेंगे। तो ये कैटेगरीज और इन लोगों को इन कैटेगरीज में प्लेस करने का एक ही मकसद है कि पता चले कि किसके कौन से एट्रीब्यूट्स किसको कहाँ तक लेके जाते हैं और कैसे लोग पसंद करते हैं, किन एट्रीब्यूट्स या किन ट्रेट्स की वजह से लोग पसंद करते हैं इन कंटेस्टेंट्स को अंदर bigg boss के घर में। तो चलते हैं वापस टास्क पे। तो ये टास्क तो जीत गए पड़ोसी घर, because Shilpa ने नहीं किया वो रैट्स वाला टास्क। बट उसके बाद एक और टास्क हुआ लग्जरी बजट के लिए, जिसमें हिना, आप देखेंगे पिक्चर्स में, देखिए हिना को पकड़नी थी 3 मुर्गियां और 3 मुर्गियों को पकड़ के उनको डालना था एक टैंक में और उनके आंखों में पट्टी बनी थी। तो जो उनकी आंखें बने हुए थे वो कौन बने हुए थे?
की आंखें।
अर्शी और पुनीश। और देखिए अर्शी का समझ नहीं आता, पर पुनीश बहुत अच्छे ढंग से बता रहे थे। शुरू में हिना नहीं सुन रही थी, पर जैसे ही हिना ने सुनना शुरू किया पुनीश को, वो एकदम उन्होंने किया। और जो पड़ोसी टीम ने जो टाइम दिया था I think वो भारी पड़ा, because बहुत जल्दी कर लिया हिना ने ये टास्क और दे दी जीत मुख्य घर को। पर इसके साथ एक जो ड्रामा हुआ वो तब हुआ जब इसी टास्क की एक्टिविटी को रीड आउट करना था, शिल्पा कर रही थी, पर Shilpa I think English Hindi दोनों ढंग से नहीं बोल पा रही थी और हिना बहुत हो गई लाउड कि आपको लैंग्वेज नहीं बोलनी आती तो दीजिए मुझे, मैं पढ़ूंगी। पर शिल्पा ने उनको साफ मना कर दिया, इनकार कर दिया कि आपको नहीं पढ़ना, मुझे पढ़ना है। और I think जो हुआ थोड़ा सा इस वक्त जब हिना का जो बिहेवियर था वो थोड़ा सा लाउड लगा, I think थोड़ा सा LS लगा, थोड़ा सा लो क्लास लगा, जो कि उनकी क्लास से थोड़ा नीचे है। पर I think वो उन्होंने थोड़ा सा ड्रामा क्रिएट किया। I think drama भी क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। आप कितना सीधा जाएंगे, अगर सीधा जाते रहेंगे तो बोरिंग हो जाएंगे। तो I think Hina का जो पूरा कल प्रभाव था, जो रोल था, वो I think as a leader था और लीडिंग पर्सनैलिटी है इस वक्त मुख्य घर में। तो उसके बाद जो हुआ, एक और टास्क हुआ, बहुत बहुत बोरिंग टास्क हुआ। I think सबसे बोरिंग टास्क अभी तक वही था। तो जो कॉकटू है उसको बोलना सिखाना था, उनको 3 लोगों ने 3 अलग अलग चीज़ें बोलनी थी। तो सपना जी बोल रही थी बेवकूफ़, प्रियंक बोल रहे थे लाउड स्पीकर, और साथ में ज्योति बोल रही थी निकम्मा। और I think कुछ भी नहीं कर पाए कॉकटू के साथ। और ये अराउंड 7:15 बजे ये टास्क हुआ था और I think easily पड़ोसी टीम इसमें जीत गई। तो 3 टास्क का रिजल्ट रहा, तो पड़ोसी टीम जीत गई और इसके बाद पड़ोसी टीम को मिला लग्जरी बजट का अवसर। तो उनको जो पूरा हैम्पर है लग्जरी बजट का, देखिए हम कल गेस कर रहे थे, I think इसका इंपैक्ट लग्जरी बजट पे होगा, इसका इंपैक्ट कैप्टेंसी से भी हो सकता है। तो लग्जरी बजट का जो टास्क था वो जो उससे गिफ्ट हैम्पर तो मिला, पर I think साथ में अब जो आप कल देखेंगे तो जो काल कोठरी में जाएगा वो होगा जिसने सबसे बुरा किया इस टास्क में। और I think सबकी जो टारगेट होंगी वो या तो शिल्पा होंगी या अर्शी होंगी। I think Shilpa ही जाएंगी क्योंकि उन्होंने मना कर दिया था साफ चूहों वाला टास्क करने से, और विकास ज़रूर सबको कन्विंस कर लेंगे और हिना तो उनके साथ हैं ही, तो प्रियंक भी साथ में। I think बहुत ईजी होगा, शिल्पा काल कोठरी में जाएंगी ऐसा लगता है, और I think बहुत बहुत बुरा होने वाला है। और साथ में जब वो काल कोठरी में होंगी तो I think उनके सामान के साथ भी बहुत छेड़ाखानी चलेगी, ऐसा कुछ होगा। और तस्वीरों में आप जो देख रहे हैं ये थोड़ी कल की हाईलाइट्स हैं, थोड़ी कल की झलकियाँ हैं, थोड़े कल के टीजर्स हैं। आगे इतने टीजर्स नहीं देंगे यहाँ, I think बात करेंगे जब ये bigg boss शो का डे 5 होगा 6 अक्टूबर को फ्राइडे नाइट को करेंगे लाइव पॉडकास्ट, उसमें डिस्कस करेंगे। पर साथ साथ अब जाने से पहले देखिए ये तो था रिव्यू, और एक और चीज़ I think जो हम बताना भूल गए रिव्यू ख़त्म करने से पहले, वो ये था कि ज़ुबैर का जो एटीट्यूड रहा है, ज़ुबैर ने जो बातें करी हैं आज, और जो एक किसी ने ये भी बोला था कि हिना ने उनको पीछे से जाकर हक किया ज़ुबैर को। I think ये जो प्रोत्साहन है जो हिना दे रही हैं, और I think जो हिना ने किया I think वो दिखाया नहीं टीवी पे, I think because उनका एक ट्रेट, उनका एक पर्सनैलिटी वो कायम रखना चाहते हैं टीवी पर।
तो ना देखिए।
पर I think अगर प्रोत्साहन दे रही हैं और ज़ुबैर अगर अब्यूज़ कर रहे हैं और वो प्रोत्साहन दे रही हैं तो थोड़ा नेगेटिव जाएगा। I think Salman भाई आड़े हाथ लेंगे तो उनके लिए नेगेटिव जाएगा। तो देखते हैं सलमान भाई कैसे करेंगे। और अगर सलमान भाई के weekend ka vaar की बात हो ही रही है तो आ जाते हैं अब PeePoye Contest पे। तो जो PeePoye Contest है वो क्या है? तो PeePoye Contest में आपको करना क्या है, आपको गेस करना है कि कौन सा होगा कंटेस्टेंट एलिमिनेट। उसके बाद वो कंटेस्टेंट का नाम आपको सेंड कर देना ईमेल में peepoyeclients@gmail.com में, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। सारी डिटेल्स आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। कंटेस्ट में पार्टिसिपेट कैसे करना है, वही जो गेस किया है आपने नाम वो इस वीडियो में भी कमेंट करिए। जिस भी किसी भी एक लाइव पॉडकास्ट के वीडियो में आप कमेंट करके लिख सकते हैं वो नाम, और साथ में ईमेल कर दें। ईमेल जब करेंगे तो अपना नाम और अपना Email Address और अपना फ़ोन नंबर ज़रूर दें। उसके साथ हमारे जो 3 platforms है, फेसबुक, ट्विटर और Instagram, उसको लाइक या फॉलो ज़रूर करिए। और उसके बाद आप वेट करिए जब ये अनाउंस होता है, जब elimination एक्चुअली में अनाउंस होता है, सलमान भाई अनाउंस करेंगे वीकेंड पे, I think Sunday के एपिसोड में होगा। तो उसके बाद हम करेंगे akash bhai ka vaar और akash bhai का वीकेंड एपिसोड, तो उसमें अनाउंस करेंगे कौन होगा विनर इस प्राइज़ का। और इसके बाद जो भी विनर होगा उसको कॉन्टैक्ट किया जाएगा, PeePoye team उनको कॉन्टैक्ट करेगी और उनको बताएगी कि कैसे उनको गिफ्ट वाउचर मिल जाएगा। बहुत ईजी होगा, ऑनलाइन गिफ्ट वाउचर है तो आप उसको रिडीम कर सकते हैं किसी भी ऑनलाइन साइट पे। तो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग है। और I think ये जो कॉन्टेस्ट है वो इसलिए नहीं है कि जो आपको कुछ गिफ्ट वाउचर जीतना है। I think it's more of a game, it's more to make this live podcast interesting, this discussion interesting. और साथ साथ में I think जितने भी लोग देखते हैं PeePoye, जितने भी लोग देखते हैं bigg boss, I think कुछ कनेक्शन होना चाहिए। और I think you know जो ये कॉन्टेस्ट होता है, जो कोई गिफ्ट होता है, I think it just makes the game more interesting and more competitive. तो वही इंटेंशन है I think. तो खेलिए, I think maybe gift voucher के लिए, जस्ट you know मज़े के लिए, जस्ट फन के लिए। तो साथ में जुड़िए हर रोज़। अगर आप bigg boss के फ़ैन हैं तो यही प्लेटफॉर्म है जहां हम बात करते हैं। ये प्लेटफॉर्म क्या है, देखिए ये जो लाइव पॉडकास्ट है, ये ऑडियो पॉडकास्ट है, एक तरह से रेडियो स्टेशन है उन सब लोगों के लिए जो या तो नहीं देख पाते वीडियोज़, जो कि रहते हैं बाहर इंडिया से, जिनके पास एक्सेस नहीं है या तो कलर्स टीवी का या वूट का, और उनको चाहिए एक समरी व्यू और उनको चाहिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसमें डिस्कस कर सकें एज अ फ़ैन कि क्या चल रहा है अंदर सही, क्या चल रहा है गलत, और कौन कर रहा है सही और कौन जा रहा है गलत, और क्या सीखें उससे, कौन से एट्रीब्यूट्स हैं जो कंटेस्टेंट दिखा रहे हैं जिससे हम सीख सकें आगे वाले अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, आगे वाले शोज़ के लिए कि कैसे हमें क्या करना है, क्या सीखना है और अपने ऑडिशंस में किस चीज़ का ध्यान रखना है, और साथ साथ एनालाइज करें ह्यूमन बिहेवियर, जो कि I think जो कॉन्सेप्ट है वो एक यूनिक कॉन्सेप्ट है जिससे हम बात कर पाते हैं एक यूनिक ह्यूमन बिहेवियर की, जो कि जब 70 कैमरे होते हैं तो जब आप मुखौटा नहीं पहन पाते, जब आप रियल सेल्फ ही दिखाते हैं तो कैसे हो जाता है मुश्किल एक छुपाना आपको जो नकली ज़िंदगी हम जीते हैं जब आदी हैं लोगों के सामने जीने की। तो यही है, और I think बहुत बहुत इंटरेस्टिंग है, आगे आगे और इंटरेस्टिंग होगा, आगे आगे और चीज़ें ऐड करेंगे इस लाइव पॉडकास्ट में, पर देखते रहिए, रोज़ जुड़िए, सेहतमंद रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं कल एक और बार लाइव पॉडकास्ट में, और बहुत सारे वीडियोज़ हैं और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिनके बारे में आपको PeePoye fame पे पता चलता रहेगा। तो लाइक करिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब करिए इस चैनल को और शेयर करिए अपनी कम्युनिटी पे। तो मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में कल। और इससे पहले हम जाएं, ये कहना बहुत ज़रूरी है कि सेहतमंद रहिए, खुश रहिए, स्ट्रेस मत लीजिए। शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम, cheers and good bye.